हेलो एवरीवन आज का हमारा टॉपिक है एवरेज और आरेमेज वैल्यू और फुल वेव रेक्टिफायर यहां पर हम सीखेंगे कि हम जो फुल वेव रेक्टिफायर है उससे जो हमें आउट्पुट मिलता है डीसी वोल्टेज तो उस वेव फॉर्म की हम एवरेज वैल्यू और आरेमेज वैल्यू को कैसे फाइंड आउट करेंगे चलिए आई हम देखते हैं यह देखिए यह जो हमारे पास दिखाई दे रहा है यह है ब्रिच रेक्टिफायर ब्रिच रेक्टिफायर क्या करता है सिंप्ली एसी को डीसी में कनवर्ट करता है लेकिन यहां पर जो आ कि दो टाइप होते हैं एक तो ब्रिच रेक्टिफायर होता है हमारे पास और दूसरा होता है मिड़ पॉइंट डायोड रेक्टिफायर तो आउट पूट तो हमें इनका बिल्कुल सेम मिलता है बस थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस रहता है इनके पी आईवी में है कि यह देखें जो हमारा प्रिच रेक्टिफायर है इसके इंपूट में हमने एसी वेफोर्म दियें जैसे कि आप देख भी पा रहे हैं कि यह जो वेफोर्म है हमारी वो क्या है AC waveform है means यह input हमारे पास है यहाँ पर वो एक AC waveform का है अब हमें क्या करना है हमें simply यह पता चलेगा जैसे यह हमारी AC waveform है जैसे यह input में हमारी AC waveform है यह जो AC waveform है अब हमारे पास positive half side की लाई जैसे आप यहाँ पर देख भी सकते हैं यह जो हमारी positive half cycle आई उस time पे जो हमारे diode D1 और D2 है वो क्या हो गए हमारे forward bias means यह वाला diode और यह वाला diode तो हमारा forward forward bias हो गया और यह जो diode है यह दोनों हमारे हो गए open circuit तो इस time पे जो current flow हुआ हमारे load register में इसका direction कैसा रहा कुछ इस type means यह रास्ते को इसने अपनाया और यहाँ पे जो हमें output voltage मिला यह मिला plus minus load register R के across ठीक है अब लेकिन जब negative half cycle आई यह जो negative half cycle है यह वाली आप देखिए इस time पे क्या होगा हमारे diode जो D3 और D4 है वो क्या होगे यह जो D3 और D4 है यह क्या हो जाएगे हमारे short circuit और इस time पर D1 और D2 जो है वो हमारे हो गए open circuit तो इसके कारण क्या हुआ हमारा कि जो circuit बना देखिए आप फिर से circuit जो बना यह वाला और यह वाला यह दोनों तो हमारे हो गए क्या हो गए short circuit और यह जो थे हमारे D3 और D4 यह हो गए हमारे simply open circuit तो यह हमारी waveform की line है तो देखिए यहाँ पे हमारा जो था D3 और D4 negative half cycle के लिए है वो क्या हो गए short circuit और इस time पे जो हमारा source voltage है वो यहाँ पे तो negative होगा और इस point पे क्या होगा positive तो हमारा यह जो D2 है यह तो open circuit हो गया और D1 भी open circuit हो गया और D3 और D4 जो हो गए हमारे short circuit हो गए अब देखिए current कैसे flow का यह D3 से होता हुआ जा रहा है फिर load register के across इस shape में फिर यहाँ से यह गया यहाँ पे आया negative से enter हुआ और वापिस इसमें अपना रास्ता जो है वो complete कर लिया आप दोनों ही cases में देखिए जो load register आया था उसके across जो current का direction आया था वो दोनों ही cases में मतलब जो first case था हमारा जब हमारे D1, D2 short circuit थे और जो हमारा second case है जब D3, D4 short circuit होए उस time पे दोनों ही time पे जो हमारा load register है उसके अंदर जो current flow हो रही है वो same direction में हो रही है अगर opposite होती ही तो हम बोलते कि voltage इस type में आया लेकिन opposite तो है नहीं same है इसलिए हमने कहा कि output R के अक्रास हमें voltage मिल रहा है वो positive ही मिल रहा है क्योंकि दोनों time same direction में current flow हो रही है इस तरीके से AC DC में convert हो गई है और यहां पे जो हर diode है उसके across जो peak inverse voltage आएगा वो कितना आएगा Vm आएगा तो हमारी जो main चीज है वो है यह हमारी output की output में हमें जो voltage मिला है और अब हम इसी का ही average value और इसी की ही RMS value को find out करेंगे आप यहां पे देख सकते हैं कि यह जो है हमारे पास जो waveform दिख रही है वो output voltage waveform है अब हम इसका क्या है क्या करेंगे find out average value average value find out करेंगे सकते पहले तो हम देखेंगे 0 से लगे πाई इसका जो time period है वो कितना है हमारे पास पाई क्योंकि हर पाई के बाद यह अपने आपको repeat कर रही है और यह 0 से लगे पाई में किस waveform की तरह दिखती है हमें sin omega t की तरह है ठीक है और इसकी maximum value हम क्या मान के चलता है वो है vm मतलब यह जो हमारा input है वो कितना क्या है एक तरीके से vm sin omega t तो देखे हमने average का formula लगाया 1 upon t v i dot d omega t यही लगाते थे और 0 से लेके t के लिए उसको integrate करना होता था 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 तो अब इस case के अंदर हमने क्या किया जैसे आप लोग देख भी सकते हैं कि यहां पर हम लोगों ने क्या किया यह देखे है आप यहां पर 0 से लेके pi के लिए हम इसको integrate करने लगे क्योंकि 0 से लेके pi के लिए हम इसे देखना पड़ेगा pi इसका time period है अब हमने यहां पर जब नीचे आये तो हमने इस vm को क्या किया outside ले लिया और यहां पर लिखा sin omega t d omega t का हम integration करेंगे अब sin omega t का integration क्या होता है minus cos omega t इसमें हमने limit लगा दी 0 से लेके pi अब हम limit पुट करेंगे देखे हमने minus को तो बहार रखा पहले रखा cos pi फिर minus cos 0 ठीक है तो अब यह minus अगर हम इसे अंदर multiply करें तो क्या हो जाएगा हमारे पास cos 0 minus cos pi बजज इसका उल्टा हो जाएगा अब देखिए अब cos 0 की value क्या होती है 1 होती है और cos pi की value क्या होती है minus 1 होती है ठीक है तो 1 minus minus 1 क्या हो जाएगा 2 तो हमारे पास जो average value निकल के आए वो कितनी निकल के आए 2VM upon pi मतलब जो हमारा full wave rectifier है उसका जो output voltage होता है उसके average value कितनी होती है 2VM upon pi चलिए अब हम find out करते है RMS voltage इसी waveform की तो देखिए हमें formula पता ही है formula पता ही है हमें input waveform time period भी हमें पता है कि pi है और जो हमारा Vs है वो हम क्या मान के चल रहा है Vm sin omega t अब आपको given formula में इसारी values पूट करनी है देखिए हमारे पस क्या है under root है 1 upon t 0 से लेके t t क्या है यहाँ पे pi है Vs square d omega t चलिए एक बर इसे आप t मान देजे अब नीचे आएए t हमने क्या माना t is equals to कितना है pi हमने नहीं waveform से देख सकते हैं यह जो period है वो कितना है pi का हर pi के बाद है अपने आपको repeat कर ला है इसलिए time period इसका pi होता है ठीक है अब आप आगे बढ़िए यहाँ पे देखिए यह जो Vm है एक तरीके से constant है हमारा तो Vm को square करके हमने बाहर निकाल लिया अब हमें integrate जो करना है वो किसको integrate करना है sin square omega t को अब यहाँ पे इसको कि बिल्कुल भी बाहर निकाले तो Vm का square है उसके उपर root है तो मतलब वो Vm हो गया ठीक है और pi है pi के उपर square हो है निक तो इसलिए अंडर root में pi हो गया अब हमें अंदर की side देखे क्या मिला 0 से लेके pi sin square omega t d omega t को आपको integrate करना है अब जैसा कि हम formula जानते है technometric according कि sin square omega t जो होता है वो किसके बरापर होता है 1 minus cos 2 omega t divide by 2 तो हमने इसकी value को replace करके हमें यहां लिखते है जैसा आप देख रहे हो यहां पर अब हमें integrate जो करना है वो इस value को integrate करना है ठीक है तो ओब देखिए हमने क्या किया अब इस value को integrate करने के लिए इसको 2 parts में divide कर लिया एक हमने इसको ऐसे divide किया कि हमने इसको लिखा 1 upon 2 माइनस कॉस्ट ओमेगा टी डिवाइड बाइ टू तो इसे दो पार्स में डिवाइड करके हमने इसको इंटेग्रेट किया अब देखिए डी ओमेगा टी यहाँ पे कुछ थीटा का टम या ओमेगा टम तो है नहीं इसलिए हम इसमें डारेक्ट लिमिट डालेंगे पाई माइनस जीरो फिर यहाँ पे कॉस्ट ओमेगा टी है ठीक है कॉस्ट ओमेगा टी का इंटेग्रेशन क्या होता है साइन टू ओमेगा टी डिवाइड बाई टू और यह पुराना टू हमारा चलता हुआ आई रहा है और हमने इसमें लिमिट डालने है जीरो से लेके पाई के बीच में ठीक है अब देखिए सबसे पेड़ी वाद यहाँ पे हर जगे रूप चल रहा है ठीक अब हमने यहाँ पे जब लिमिट डाली तो हमारे पास आया वन अपॉन टू पाई ठीक और यहाँ पे अगर हम डालेंगे लिमिट तो हमारे पास आया साइन टू पाई डिवाइड बाई फोर माइनस साइन जीरो डिवाइड बाई फोर अब दोको सिपल सी बात है साइन और अंडर रूट में पाई बाई टू तो देखे एक तरीक से यह रूट पाई रूट पाई कट गया अपस में और हमारे पास क्या बचा वी एम अपॉन रूट टू इसलिए जो हमारे पास आरमस वैल्यू आ रही है यहां पर फुल वेव रेक्टिफायर की वह कितनी आ रही ह वी एम अपॉन रूट टू तो इस तरीके से हम इसकी वैल्यू को फाइंड आउट कर लेंगे और हमारे पास इसकी वैल्यू जो निकल कियाएगी वह री वी एम अपॉन रूट टू निकल कियाएगी थैंक यू